हेलो एवरीवन, आपका स्वागत करता हूं पहले लाइव में, जो कि मैंने नया चैनल क्रिएट किया है विप्लव सर के नाम से। अगर आप लोग मुझे जानते हैं मेरे पहले चैनल back to School के थ्रू, तो यहाँ पर अब मैंने नई जर्नी स्टार्ट कर दी है। और आप लोगों के अगर, अगर अंदर आग है CTET को पास करने की, KVS को पास करने की, DSSSB को पास करने की, तो हमारे चैनल से जुड़ जाइए। आज के इस सेशन में हम discuss करेंगे जीन पियाजे को, हम discuss करेंगे स्कीमा को, और हम discuss करेंगे ऐसे कंसेप्ट जो आपके एग्जाम में हर बार आए हैं। आत्मसातीकरण क्या होता है, संतुलन बनाना क्या होता है, एडेप्टेशन क्या होता है, इन सभी के बारे में आपकी डीप नॉलेज में तैयार करने वाला हूं। खास करके 10 बजे का टाइम अब मैंने इस चैनल के लिए सोच लिया है। शुरुआत में मैं आप लोगों को जो चीज़ें करवाऊंगा दोस्तों, उसकी दिन में एक छोटी मोटी वीडियो जैसे आज मैंने दी थी स्कीमा की, वो दूंगा, और फिर अच्छे तरीके से उस चीज़ को इलेबरेट करके भी मैं आपको टॉपिक करवाया करूंगा। तो हम जब तक CTET आएगा हर एक टॉपिक को कवर कर लेंगे, और बाकी बोर्ड के ऊपर भी आपकी जैसे कोई क्लास चलेगी क्या होगा वो भी मैं सोचूंगा, क्योंकि हर एक चीज़ मैं सिस्टमेटिक चलाना चाहता हूँ। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। नंदिनी, कमलेश, विभा, पूजा, निशा, दीपमाला, प्रगति, प्रियंका, अक्की, Devesh, Shivam, Simpi, Ankita, Riya, Rinki, back to college, क्या नाम है, याद दिला दिया आपने मुझे चैनल की। <laughs> दीप्ति, रिंकी यादव। अब देख लीजिए आप लोगों के कमेंट में कितने अच्छे से पढ़ पा रहा हूं। तो ये होता है फिल्ट्रेशन, ठीक है। कोमल कुमारी, अब यहां पर मैं ब्लू टैग दिया करूंगा। कोमल कुमारी ने पिछले कई साल से चैनल के साथ जुड़ी रही हैं, तो मैं इनको टैग दे देता हूं एड मॉडरेटर का, यानी कि ये ब्लू साइन इनको मिल गया। धीरे धीरे जो डेली आएगा उनको मैं ये टैग दे दिया करूंगा। इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा कि कोई उल्टा बोले, बकवास करे, तो ये उनको ब्लॉक कर सकते हैं तुरंत। तो चलिए, पहली क्लास है, लाइक का बटन दबाते रहिए और अपने इस जो है CTET की तैयारी को आप नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं दोस्तों, अगर आप जुड़े रहे चैनल के साथ, जैसा कि आपको पता है। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं हम। आज की क्लास को हम शुरू करेंगे, धीरे धीरे करके स्टूडेंट्स जुड़ेंगे हमारे साथ। हाँ जी, चलिए शुरू करते हैं क्लास को।
सबसे पहले जीन पियाजे को समझना जरूरी है। आप एक्स वाई जेड चीजों को समझते हो लेकिन जीन पियाजे को भूल जाते हो। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि जीन पियाजे ने जो कंसेप्ट दिए हैं उनके पीछे उनकी सोच छुपी हुई है। अगर आप उनकी सोच को पकड़ गए तो CTET में जीन पियाजे के सारे कंसेप्ट के क्वेश्चंस आप कर लोगे। तो जीन पियाजे की सोच मैं आज आपको समझाने की कोशिश करूंगा, जो उन्होंने कॉग्निटिव डेवलपमेंट या फिर कहे मेंटल डेवलपमेंट का कंसेप्ट दिया है। तो what is schema in it, how a schema help the cognitive development of a child, यानी कि किस तरीके से स्कीमा बच्चे के मानसिक या फिर कॉग्निटिव डेवलपमेंट को बूस्टअप करती है। आज हम ये पूरा खेल जानेंगे। तो सबसे पहले जीन पियाजे को समझना शुरू करते हैं कि आखिरकार जीन पियाजे थे कौन। चलिए धीरे धीरे करके स्टूडेंट जुड़ेंगे, और जो नए स्टूडेंट है ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। देखिए जीन पियाजे एक चिकित्सक थे, यानी कि वो एक डॉक्टर भी थे और वो एक साइकोलॉजिस्ट भी थे, ठीक है, मल्टी टैलेंटेड पर्सन थे, स्विट्जरलैंड के रहने वाले थे। और जीन पियाजे कहां रहने, कहां के रहने वाले थे? स्विट्जरलैंड के रहने वाले थे। कई बार ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। उसके बाद जीन पियाजे चिकित्सक होने के साथ साथ दोस्तों एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये विकासात्मक मनोविज्ञान के जनक हैं। एक चीज आप हमेशा याद रखेंगे कि आप इनको क्या कहेंगे, विकासात्मक मनोविज्ञान के जनक, यानी कि फाउंडर ऑफ डेवलपमेंटल साइकोलॉजी। अब आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि हम इसको याद कैसे रखेंगे, आप तो भूल जाएंगे, तीन दिन के बाद मेरी या किसी की भी वीडियो देखते हो ये चीज भूल जाओगे। इसके पीछे का रीजन आपको बताता हूं जो कि आपके बेस को स्ट्रोंग करेगा और जो चीजें आप पढ़ेंगे उसको होल्ड कर पाएंगे, भूलेंगे नहीं उसको। तो देखिए इन्हें फाउंडर ऑफ डेवलपमेंटल साइकोलॉजी क्यों कहा है, क्योंकि इन्होंने 1923 में एक बुक लिखी थी। सबसे पहला कंट्रीब्यूशन क्या हुआ, इन्होंने 1923 में एक बुक लिखी the language of thought and the child, और ये 1923 में इन्होंने लिखी। अब इससे हुआ क्या, इससे हुआ क्या, इससे यह हुआ दोस्तों कि इसके अंदर इन्होंने बात की कि बच्चे का जो मानसिक विकास होता है वो एकदम से नहीं होता। पकड़ने वाली बात है दोस्तों, लिख लीजिए और लाइक का बटन दबा दीजिए जैसे ही आपको नई बात पता लगे। तो देखिए इसके अंदर इन्होंने ये बताया कि बच्चे का जो मेंटल डेवलपमेंट होता है बच्चे का जो मेंटल डेवलपमेंट होता है वो एकदम नहीं होता, वो होता है स्टेजेस में, ठीक है, वो होता है स्टेजेस में। और इन्होंने कितने स्टेजेस की बात की? इन्होंने चार स्टेजेस की बात की, जो कि इन्होंने अपनी इस बुक में एक theory the, cognitive development of a child, यानी कि बच्चे का मानसिक विकास कैसे होता है। तो इन्होंने बताया चार स्टेज में होता है। अब देखिए जीन पियाजे की ये चार स्टेज हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। अभी बस मैं इनकी आपको थॉट समझा रहा हूं कि ये जो इन्होंने चार स्टेज बताई कि बच्चे का विकास होता है चार स्टेज में, इसीलिए इनको फाउंडर ऑफ डेवलपमेंटल साइकोलॉजी कहा जाता है कि बच्चे के डेवलपमेंट के बारे में इतनी डीप स्टडी करने वाले मनोवैज्ञानिक ये थे शुरुआत में। अब इन्होंने बच्चे के मेंटल डेवलपमेंट, इसको आप क्या बोलते हैं, इसको आप अलग-अलग नामों से जानते हैं, इसको आप कॉग्निटिव डेवलपमेंट के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से? Cognitive development. तो कॉग्निटिव डेवलपमेंट में भी सबसे ज्यादा आप किसका जो है कंट्रीब्यूशन मानेंगे? जीन पियाजे का मानेंगे, ठीक है। तो यहां तक हुई बात जीन पियाजे की, आप समझे जीन पियाजे को, जीन पियाजे को, ठीक है। अब यहां पर एक बात आपको और जाननी जरूरी है दोस्तों, और वो क्या है? और वो ये है दोस्तों कि जो जीन पियाजे हैं इन्होंने कॉग्निटिव डेवलपमेंट को समझाने के लिए बहुत सारी चीजों का सहारा लिया। इन्होंने क्या किया, देखिए आपको समझाता हूं मैं। इन्होंने कहा कि जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है बच्चे का, वो काफी सारी चीजों के ऊपर जो है डिपेंडेंट रहता है, यानी कि बच्चे का मानसिक विकास जो होगा उसको काफी सारी चीजें प्रभावित करेंगी। इस सिद्धांत को संज्ञानात्मक विकास के नाम से जाना जाता है, जो जीन पियाजे ने दिया। और इन्होंने बताया कि इस ये जो आपका कॉग्निटिव डेवलपमेंट का ये जो सिद्धांत है दोस्तों, इसके तीन मुख्य पक्ष बताए। यानी कि इन्होंने कहा कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट की जो ये थियरी है दोस्तों, जो इन्होंने अपनी इस बुक के अंदर दी, उसमें बताया कि तीन मेन डोमेन है। अब देखिए मैंने आपको एक चीज बताई थी कि डेवलपमेंट के तीन डोमेन हुए, एक तो हुआ आपका कॉग्निटिव, एक हुआ आपका इफेक्टिव, एक हुआ आपका साइकोमोटर, ठीक है। लेकिन इन्होंने काम किया कॉग्निटिव डेवलपमेंट के बारे में, तो इन्होंने कहा कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट को भी प्रभावित करने वाले तीन पक्ष हैं। पहली चीज क्या होगी कि बच्चे का जो मानसिक विकास होगा उसको हेरिडिटी और मैच्योरिटी प्रभावित करेगी। तो इन्होंने ये जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी दी आगे चल के, तो इन्होंने ये थ्योरी इन तीन पिलर के ऊपर खड़ी करी थी। पहला पिलर क्या था? जैविकीय परिपक्वता, यानी कि इन्होंने मैच्योरिटी की बात की। अब देखिए इसका इन्फ्लुएंस कैसे हुआ इनकी थ्योरी के ऊपर, आपको समझाता हूं। अब देखिए जैविकीय परिपक्वता, इसका मतलब इन्होंने इसको अपनी थ्योरी को स्टेजेस में बांटा है। अब देखिए स्टेजेस में बांटा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि बच्चा जैसे जैसे मैच्योर होगा, जैसे कि आपने इनकी थ्योरी में देखा कि जो चार स्टेज हैं, वो जीरो से दो होती है आपकी, दो से सात, सात से ग्यारह और ग्यारह से अठारह, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज तक चलता है। तो इन्होंने मैच्योरिटी को, उम्र के बढ़ने को भी बच्चे के मानसिक विकास का मुख्य कारण माना। ठीक है, ये तो हुआ परिपक्वता, मैच्योरिटी। ठीक है, तो पहली चीज समझे, इन्होंने मैच्योरिटी को भी स्थान दिया है। अब आपसे पूछा जाता है कि क्या जीन पियाजे ने मैच्योरिटी को अपनी थियरी में जगह दी थी। अब जब तक आप इतना डीप इसको नहीं पढ़ोगे आप रिलेट कर ही नहीं पाओगे। आपको डायरेक्ट चार स्टेजेस पढ़ा दी जाएं और एक्स वाई जेड क्वेश्चन भी करा दिए जाए तो यू विल फील मोटिवेटेड और सोचेंगे यार क्या पढ़ा दिया हमें, लेकिन ऐसा नहीं है, बेस बनाना जरूरी है। तो जैविकीय परिपक्वता पहला जो फैक्टर है जो इफेक्ट करता है। दूसरा फैक्टर आपको बताता हूं, आपके कमेंट्स पढ़ूंगा, पहले ये तीन चीजें पढ़ा लूं मैं। दूसरा है मौलिक पर्यावरण के साथ अनुभव, यानी कि एनवायरमेंट। अब देखिए बच्चे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट को एनवायरमेंट के साथ जो इंटरेक्शन होगा, यानी कि बच्चे के आसपास का जो वातावरण है उसके साथ जो इंटरेक्शन होगा वो भी तय करेगा बच्चे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट को। तो ये दूसरा पक्ष उन्होंने बताया जो बच्चे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट को शेप अप करने में मेन भूमिका निभाता है। तीसरा, सामाजिक पर्यावरण के साथ अनुभव। अब देखिए यहां पर फर्क है, मौलिक पर्यावरण और सामाजिक पर्यावरण अलग बात है। देखिए मौलिक पर्यावरण है जिसमें आप 24/7 रहते हैं, जैसे कि आपका परिवार हुआ, तो बच्चे के डेवलपमेंट में परिवार और उसके मौलिक पर्यावरण का के साथ अनुभव इन्होंने पहले बताया, और दूसरे में बताया सामाजिक पर्यावरण जिसके साथ दोस्तों जैसे कि आपका पड़ोस हुआ, जैसे कि आपका स्कूल हुआ, और एक्स वाई जेड अलग अलग संस्थाएं जिनके साथ आप इंटरेक्ट करते हो। तो जैविकीय परिपक्वता, मौलिक पर्यावरण के साथ अनुभव और सामाजिक पर्यावरण, इन तीनों के कारण बच्चे का क्या होता है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है। अब तक हमने इनकी थ्योरी की बात नहीं की है। अब तक हम हमने क्या बात की है, अब तक मैंने आपको जीन पियाजे कौन थे वो बताया है, जीन पियाजे कैसे उभर के आए, 1923 में एक बुक लिखी the language of thought and the child, उसके अंदर इन्होंने क्या किसकी बात की, कॉग्निटिव डेवलपमेंट की। अब वो स्टेजेस में होता है, इसीलिए इनको विकासात्मक मनोविज्ञान के जनक के नाम से जो है टैगलाइन दे दी गई। इसके बाद इन्होंने अपनी थियरी दी इसी बुक में जो आप CTET के अंदर पढ़ते हैं, और वो इन तीन पिलर के ऊपर बेस्ड है। अब यहां तक आप चीजें समझ चुके हैं। अब इससे आगे जो हम बात करेंगे वो किसकी करेंगे, स्कीमा की, कि इन्होंने ये तो बता दिया कि ये तीन पक्ष हैं बच्चे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट को इफेक्ट करते हैं, तो ये स्कीमा क्या है। यहां तक अगर आपको सारी चीजें क्लियर हैं तो जल्दी से मुझे यस टाइप करके बताओ। अब मैं सीधा ध्यान कहां पर दूंगा, आपके कमेंट पर दूंगा, तो जल्दी से कमेंट करके मुझे बताएं, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। दोस्तों क्लियर है चीजें?
देखिए टाइम है आपका डेली 10 बजे, और यहां पर 10 बजे वो लोग आए जो किसी भी कंसेप्ट की जड़ तक जाना चाहते हैं, क्योंकि इंटरेक्शन मैं वैसा ही रखूंगा आपकी बार। मेरा दूसरा चैनल बनाने का मकसद ही ये है कि आपको जो क्रीम वीडियोस है ना उनको ढूंढना ना पड़े, एक अलग जगह पर आपको मिल जाए। फिक्स्ड टाइम 10 बजे, क्योंकि पुराने चैनल में 9 बजे होता था, कभी होता था नहीं होता था। अब इसमें 10 बजे क्यों रखा है? क्योंकि काफी सारी आपको पता है हाउसवाइफ भी हैं जो पढ़ती हैं, और वो फिर घर का काम वगैरह उन्हें करना पड़ता है। 10 बजे तक वो फ्री हो जाती हैं अपना आराम से, हर किसी के बारे में सोचना पड़ता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, स्कीमा के बारे में बात करते हैं। अब देखिए जीन पियाजे ने जब ये कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी दी तो उन्होंने एक चीज के बारे में बात की, स्कीमा। अब उनसे पूछा गया कि बच्चे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट में जिस आप मेन चीज की बात कर रहे हो, जिसको आप स्कीमा बोल रहे हो, वो आखिरकार है क्या? तो उन्होंने कहा कि जब आप स्कीमा को समझने की कोशिश करते हो तो उससे पहले आपको तीन कंसेप्ट समझने पड़ेंगे। इन्होंने स्कीमा को कितने कंसेप्ट के अंदर तोड़ा? तीन कंसेप्ट के अंदर तोड़ा। अब देखिए इनका ये कंसेप्ट था क्या। मैं गारंटी देता हूं दोस्तों, आपने आज तक ये तरीका नहीं देखा होगा जीन पियाजे के कंसेप्ट को समझाने का, जिस तरीके से मैं अब आपको समझाने वाला हूं। दो मिनट के अंदर आपको आत्मसातीकरण क्या होता है, समायोजन क्या होता है, सं-, संतुलन बनाना क्या होता है, और इनका स्कीमा से क्या रिलेशन है, और ये कॉग्निटिव डेवलपमेंट कैसे करते हैं, ये पूरा जो खिचड़ी पकती है इसके सारे जो इंग्रेडिएंट होते हैं जो दिमाग में आपकी खिचड़ी पकाते हैं, उन सब के बारे में डीप अंडरस्टैंडिंग अब बनने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए इन्होंने क्या बताया। मान लो इन्होंने एक चीज बताई कि जब भी व्यक्ति जन्म लेता है तो बच्चे को किसी भी चीज की नॉलेज नहीं होती, धीरे धीरे वो अपनी नॉलेज बनाने लगता है। ठीक है, नॉलेज किन किन चीजों के बारे में बनाएगा, यानी कि अलग-अलग वस्तुओं के बारे में, यानी कि आपकी जो अलग-अलग ऑब्जेक्ट देखता है कि ये ऑब्जेक्ट क्या है। जन्म के टाइम तो आपको पता नहीं था, धीरे-धीरे आप ऑब्जेक्ट्स को समझते हो कि ये ऑब्जेक्ट क्या है, ये पेन है, ये पेपर है, ये ग्लास है, ये चम्मच है। ठीक है, वस्तु के बारे में। ये दूसरा क्या होता है, स्थान के बारे में, कि प्लेस के बारे में, कि ये घर है, ये पड़ोसियों का घर है, ये स्कूल है, ये डॉक्टर है, ये डॉक्टर का हॉस्पिटल है, ये शॉप है, एक्स वाई जेड। चलिए अच्छी बात है। तीसरा होता है समाज के बारे में, सोशल, इसका मतलब क्या है? मान लीजिए आप एक रेस्टोरेंट में गए, आपने वहां पर वेटर देखा, तो आप क्या करेंगे? आपको पता है कि आपके पास आएगा, ऑर्डर लेगा। आप मुझे बताइए, आपने जब जन्म लिया आपको पता था कि कौन से आदमी को देखकर कैसा बिहेव करना? डॉक्टर को देखकर आप अलग तरीके का बिहेव करते हो, क्योंकि आपके बारे में सोशल जो होता है ना दोस्तों, समाज के बारे में भी आप जो है अलग-अलग ज्ञान का निर्माण करते हो। और फोर्थ होता है खुद के बारे में, स्वयं के बारे में, यानी कि सेल्फ, यानी कि आपने पास्ट में जो जो गलतियां की हैं, आपने वो गलतियां क्यों की आपको ये भी पता है, उन गलतियों को किस तरीके से सुधारा जा सकता था ये भी पता है, आपको ये भी पता है कि आगे क्या हो सकता है, आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं किसी भी चीज को। तो ऑब्जेक्ट के बारे में, प्लेस के बारे में, समाज के अलग-अलग व्यक्तियों के बारे में, जगहों के बारे में और खुद के बारे में एक चीज पैदा होती है, पॉइंट ऑफ व्यू, यानी कि आपके सोचने समझने की जो चीजें होती है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू बनता रहता है। शुरू में किसी भी चीज के बारे में नहीं पता था तो उसका पॉइंट ऑफ व्यू बना, किसी स्थानों के बारे में नहीं पता था उनका पॉइंट ऑफ व्यू बना। तो ये जैसे जैसे हर एक चीज के बारे में आपका पॉइंट ऑफ व्यू बनता है दोस्तों, वो बनता है स्कीमा में चेंज के कारण। किसके कारण? स्कीमा में चेंज के कारण। स्कीमा का मतलब क्या हुआ? स्कीमा का मतलब हुआ किसी भी चीज की नॉलेज या फिर किसी भी चीज का ज्ञान। अब मान लीजिए एक एग्जाम्पल आपको देता हूं। एग्जाम्पल ये है कि आपने किसी भी, आपने शुरू में किसी इसको देखा बचपन में और आपको पता लगा कि ये इंस्ट्रूमेंट फोन है, ठीक है। आप थोड़े से बड़े हुए, उसके बाद आपको थोड़ी बहुत चीजें आई बचपन में, खोल लिया, गेम खेलने आ गए, लेकिन फिर जब आप बड़े हुए तो आपको इसकी एक्स वाई जेड सारी चीजें समझ में आ गई, और अगर आप इसके मैकेनिक बनते हो तो इसके बारे में सब कुछ आपको पता लग जाता है। ये क्यों हुआ भाई? आपने धीरे धीरे इस स्पेसिफिक चीज के बारे में, इस स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट के बारे में अपनी स्कीमा को चेंज किया। तो जीन पियाजे ने कहा कि बच्चे का मेंटल डेवलपमेंट होता है स्कीमा में। अब ये जो मैंने आपको बताई ऑब्जेक्ट, प्लेस, सोशल और सेल्फ, ये टाइप ऑफ स्कीमा है। अब आप सोचोगे सर एकदम से हमें पता लग गया टाइप ऑफ स्कीमा क्या होती है, नई चीज पता लगी होगी क्योंकि जानना जरूरी था। अब वो जो थ्योरी आएगी ना आगे, उसको तो आपको पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो type of schema, there are many types of schema, but there are four main types of schema: object schema, place schema, social schema and self schema. तो ऐसे ही बच्चा क्या करता है, अपनी स्कीमा में इन चीजों के बारे में चेंज करता रहता है और चीजों को सीख जाता है। जैसे ये एग्जाम्पल दिया मैंने, ऐसे ही मैथ्स, सबसे पहले बच्चे को क्या करवाया जाता है? सबसे पहले बच्चे को डिजिट्स के बारे में ज्ञान दिया जाता है, वन टू थ्री फोर। उसके बाद उसको क्या करवाया जाता है, उसके बाद उनको पहाड़े सिखाए जाते हैं, फिर प्लस करना, फिर माइनस करना, फिर मल्टीप्लाई करना, फिर डिवाइड करना। वो कैसे होता है? वो नंबरों के बारे में धीरे धीरे अपनी स्कीमा के अंदर चेंज करता है। तो पियाजे ने क्या कहा कि बच्चे का कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है स्कीमा में चेंज के कारण। अब आप स्कीमा के में चेंज को लर्निंग भी बोल सकते हैं। तो जीन पियाजे ने कहीं ना कहीं कहा कि जो स्कीमा होती है वो चेंज होती रहती है। ये तो हुआ कंसेप्ट, स्कीमा क्या है। अब ये स्कीमा जो चेंज होती है उसके अंदर तीन कंसेप्ट मेन होते हैं, मैं उनको अब आपको बारीकी से समझाऊंगा। अब तक आपको लगा होगा कि आप स्कीमा की जड़ तक पहुंच गए, नहीं पहुंचे हो, पहुंचा के मानूंगा। यहां तक आपको क्लियर है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं। इन्होंने बात की, यहां तक आपको क्लियर हो गया कि स्कीमा क्या है। आपके जो आप क्या करते हैं स्कीमा में चेंज करते रहते हैं, there are many kind of schema. अब अब देखिए जब स्कीमा में चेंज होने का जो ये प्रोसेस होता है वो क्या होता है, उसके अंदर तीन कंपोनेंट आते हैं। सबसे पहला कंपोनेंट आता है संतुलन करना, बैलेंस करना। संतुलनीकरण क्या होता है, अब देखिए मान लीजिए एक बच्चे ने सिर्फ फोन देखा था, यानी कि मान लीजिए बच्चे ने एक फोन देखा था और उसे सिर्फ ये पता है कि भाई ये क्या है, उस बच्चे को सिर्फ ये पता है कि ये एक फोन है, ठीक है। तो बच्चे की एग्जिस्टिंग स्कीमा क्या हुई कि ये एक फोन है और इसको ये नहीं पता कि इससे क्या होता है, बस उसको ये पता है कि ये फोन है। अब दो दिन के बाद बच्चे को ये पता लगा कि ये जो फोन होता है ये होता है कॉल करने के लिए। किसके लिए? कॉल करने के लिए। अब ये एक नई इंफॉर्मेशन आई। अब ये क्या हुआ, ये एक नई इंफॉर्मेशन आई। अब बच्चे के माइंड में थोड़ा सा क्या होगा, बच्चा ये सोचेगा बाप रे अभी तो मैंने किसी कंसेप्ट के बारे में समझा था, अब मुझे पता लग रहा है कि इसमें एक चीज और होती है। तो बच्चा क्या करता है, थोड़ा हड़बड़ा जाता है। यानी कि क्या हुआ कि जब भी कोई नई इंफॉर्मेशन आती है तो वो आपके माइंड में सेट होने के लिए अप्लाई करती है। वो क्या करती है, अप्लाई करती है। यानी कि जब कोई नई इंफॉर्मेशन आपके पास आती है और अप्लाई करती है तब आप उसको क्या करते हो, सोचते हो, समझते हो कि यार ये नई इंफॉर्मेशन आई है। तो जब नई इंफॉर्मेशन आती है आपके पास, एप्लीकेशन आती है, तो वो आपका क्या होता है, वो प्रोसेस आपका कहलाता है आत्मीकरण।
आत्मीकरण, जिसे आप क्या बोलते हो? आत्मीकरण। अब ये पहली चीज हुई, यानी कि बच्चे के पास एक नई इंफॉर्मेशन आई, चलो ठीक है। फिर जब उस एप्लीकेशन को बच्चा एक्सेप्ट कर लेता है कि हाँ अब फोन के बारे में अब कोई मुझसे पूछेगा ये क्या है, तो मैं कहूंगा इससे कॉल की जाती है, ये फोन है। तो जब आप न्यू इंफॉर्मेशन को एक्सेप्ट कर लेते हैं, अपने जीवन में उस चीज को उतार लेते हैं, अपने दिमाग में उस चीज को बैठा लेते हैं, तो वो आपका क्या कहलाता है? वो आपका समंजन कहलाता है। क्या कहलाता है? समंजन। क्या कहलाता है? समंजन। तो अब आप क्या बोल सकते हैं? अब आप ये बोल सकते हैं कि जब भी स्कीमा में चेंज होगा तो डिसबैलेंस आता है। क्या आता है? डिसबैलेंस। बच्चा डिफिकल्टी महसूस करता है कि अभी तो मैंने एक चीज समझी थी, अब एक, एक और नई चीज मुझे पता लग गई। तो डिसबैलेंस को ठीक करने के लिए जो प्रोसेस यूज होता है वो बैलेंसिंग कहलाता है, संतुलन करना कहलाता है। अब आप समझ गए संतुलीकरण क्या है। संतुलनीकरण है स्कीमा में जब चेंज होता है तो उस टाइम पर बच्चा स्कीमा को चेंज करने के लिए थोड़ा सा डिसबैलेंस हो जाता है। क्यों? क्योंकि दो प्रोसेस हो रहे होते हैं। पहला प्रोसेस क्या हो रहा होता है? आत्मीकरण, यानी कि जब नई इंफॉर्मेशन व्यक्ति के पास आती है तो वो इंफॉर्मेशन अप्लाई करती है कि बेटा ये नई इंफॉर्मेशन आ गई है। जैसे कि एक व्यक्ति, एक बच्चा है, ठीक है, वो घर में वैसे ही एक कमरे से दूसरे कमरे में घुस जाता था, उसे बस ये पता था घुसने के लिए दरवाजा खोलना है, अंदर आना है। स्कूल में एडमिशन हुआ, क्लासरूम के अंदर गया, मैडम ने टोका, बेटा अंदर आओगे ना उससे पहले ये होना चाहिए, मे आई कम इन मैडम। तो बच्चा बोला बाप रे। अगले दिन आया, बच्चा फिर भूल गया। क्यों? क्योंकि अभी जस्ट अप्लाई की थी, एक जो नई इंफॉर्मेशन आया था वो अभी एप्लीकेशन के मोड में है। जब पहली बार आप किसी नई इंफॉर्मेशन को गैदर करते हैं वो प्रोसेस कहलाता है आत्मीकरण। फिर जब आप उस नई इंफॉर्मेशन को एक्सेप्ट कर लेते हैं, अपने को ढाल लेते हैं, वो आपका समंजन कहलाता है। तो इस तरीके से मेंटल डेवलपमेंट होता है स्कीमा में चेंज के कारण। और स्कीमा में चेंज कैसे होता है? जब आप किसी चीज को एक्सेप्ट कर लेते हो, मान, मान लीजिए नई इंफॉर्मेशन आई, उसने अप्लाई किया, आत्मीकरण किया, पहली बार आपने उसको फेस किया, फिर जब आपने उसको समझा, अपने जीवन में उतारा और उस न्यू इंफॉर्मेशन को एक्सेप्ट कर लिया, उस टाइम पर संतुलनीकरण पूरा हो जाता है। तो जब आपसे अगर कोई पूछे कि संतुलन करना क्या होता है जीन पियाजे के अनुसार, तो आप कहेंगे स्कीमा में जो चेंज होता है उसके प्रोसेस को संतुलनीकरण यानी कि बैलेंसिंग बोलते हैं। और वो दो चीजों की मदद से होता है। सबसे पहले नई चीज, नई इंफॉर्मेशन अप्लाई होती है और फिर आप नई इंफॉर्मेशन को एक्सेप्ट करते हैं, जिन्हें आप दो कंसेप्ट के नाम से जानते हैं, आत्मीकरण और समंजन।
ठीक है, अब आप ये दो कंसेप्ट भी समझ गए हो। तो आगे देखिए, आगे क्या होता है कि चाहे आप किसी ऑब्जेक्ट की बात करो, चाहे आप किसी प्लेस की बात करो, चाहे आप समाज में किसी चीज की बात करो, चाहे आप बच्चे से खुद की बात करो, इन सब के बारे में बच्चा इंफॉर्मेशन करता है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है और अपनी स्कीमा में चेंज करता रहता है, संतुलनीकरण करके। बालक जैसे जैसे अपने वातावरण से जो है इंटरेक्शन करता रहता है तो वो समंजन और आत्मीकरण करता जाता है, और ये जो समंजन करना और आत्मीकरण करना ही बच्चे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट को आगे बढ़ाता है। अब इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बना के देता हूं खुद। जैसे कि आप आए, आपके माइंड में इंफॉर्मेशन थी, यानी कि आपके माइंड में स्कीमा पहले से ही थी, किसके बारे में, पियाजे के बारे में भी थी, और आपके माइंड में स्कीमा क्या होती है, एक इस ये जो कंसेप्ट है इसके बारे में भी नॉलेज थी, लेकिन अब आपको नई नॉलेज मिल चुकी है, काफी सारी चीजें आप समझ चुके हैं। कई लोगों के लिए, कई लोग होंगे वो पहली स्टेज में होंगे, यानी कि ये इंफॉर्मेशन अप्लाई की फॉर्म में होगी उनके का, <laughs> उनके आगे, ठीक है, समंजन में होगी, क्योंकि नई चीज समझी है, कल तक वो भूल भी सकते हैं। लेकिन दो तीन बार इस वीडियो को देखेंगे, दूसरी स्टेज में पहुंच जाओगे जब आप नई इंफॉर्मेशन को एक्सेप्ट कर चुके होंगे, जिसको आप आत्मीकरण बोलते हैं। ठीक है, अब आपसे कोई भी जब जीन पियाजे के बारे में बोलेगा या स्कीमा के बारे में कुछ बोलेगा तो आपकी इंफॉर्मेशन एनहांस हो चुकी होगी। इसका मतलब आपका क्या हुआ, मेंटल डेवलपमेंट, cognitive development. ठीक है, तो यही बताया हुआ है जीन पियाजे ने। अब ये स्टेज में होता है, वो थियरी जो आपको बताई जाती है वो समझाने के लिए 90% कंसेप्ट जो आपको आने चाहिए वो बेस मेकिंग के होते हैं, और जो आपको थियरी समझाई जाती है वो सिर्फ 10% नॉलेज की होती है, जो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको एक वीडियो भी बना के समझाऊंगा, या थाउजेंड्स ऑफ वीडियोस पढ़ी हैं, चार स्टेज को पढ़ा के निकल जाते हैं। तो ये था बच्चे के का जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है वो स्कीमा के कारण होता है, और स्कीमा के कारण कैसे होता है पूरा प्रोसेस ओवरऑल। तो I hope कि आपको ये क्लास पसंद आई होगी और एक एक कंसेप्ट आपके माइंड में क्लियर हुआ होगा। अब मैं सीधा आप लोगों से बात करता हूं और आप लोगों से जानने की कोशिश करता हूं कि इसको आप समझे या नहीं समझे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए क्वेश्चन क्या आता है। पहला क्वेश्चन ये आता है कि एक बच्चा गया और उसने देखा कि वो बच्चा कैसा था। वो बच्चा ऐसा था कि उसकी मम्मी उसे खाना डाल कर देती थी, लेकिन वो एक जगह पर गया जहां पर उसको खुद खाना डालना था। अब नई इंफॉर्मेशन है उसके सामने कि यार खाना ऐसे भी डाल के खाया जाता है, तो वो नई इंफॉर्मेशन को अभी एक्सेप्ट नहीं किया उसने।
अभी नई इंफॉर्मेशन उसके दिमाग में अप्लाई कर रही है कि देखिए महाशय ऐसे भी खाना खाया जाता है। जब वो दो तीन बार उस सिचुएशन को फेस कर लेगा तो उसका माइंड एक्सेप्ट कर लेगा इस तरीके को भी कि हाँ भाई ऐसे भी खाना खाया जाता है। अब जब खाना खाने की बात होगी तो वो ये देखेगा कि खुद खाना है या कोई डाल के देगा। तो कोई भी क्वेश्चन उठा के देख लो, ये कंसेप्ट आप समझ गए हैं तो एक मिनट में बता दोगे कौन सा आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा बच्चा आत्मीकरण कर रहा है, कौन सा समायोजन कर रहा है, तो एक मिनट में बता दोगे आप। और स्कीमा में चेंज किससे होता है? बैलेंसिंग से, और बैलेंसिंग होते ही इन दो चीजों की वजह से। तो पूरा कंसेप्ट आप समझ गए हैं। अपूर्वा, विभा, संतोष, नेहा, पिंकी। देखिए पिंकी यादव जी, आप अपना जियो का एक डाटा, एक जीबी डाटा कंज्यूम कर चुके हैं, इसलिए आपको बफरिंग हो रही है, वरना क्लियर चल रहा है लाइव, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। Shweta, Jyoti, Manju, Neha, Pooja, Manisha, Monika, Santosh Kumar, Yogesh Kumar, quicker math class daily 10 बजे होती है। और इस वीडियो के नीचे यार एक कमेंट करके जरूर बताना कि कौन पहली बार वीडियो को देख रहा है, क्योंकि नया चैनल बनाया है मैंने और नए चैनल पे मैं ये जरूर देखना चाहता हूं कि हमारे पुराने स्टूडेंट ही है या नए स्टूडेंट भी आ रहे हैं। तो जो मुझे पहली बार देख रहा है, नहीं जानता है, तो बता दूं CTET की तैयारी करवाता हूं मैं, back to School चैनल पे काम करता था, मेरा ही चैनल है वो, लेकिन अब मैं काम करता हूं इस चैनल पर, ठीक है। तो जरूर मुझे कमेंट करके बताना। और जितने भी स्टूडेंट अभी देख रहे हो दोस्तों, I need your support, I need your love, to be very honest. और स्क्रैच से शुरू करने में आपकी मुझे जरूरत है, तो शेयर जरूर करना है। लाइक कमेंट बेशक मत करो, वैसे तो कर दिया करो, लेकिन शेयर में जितनी ताकत है वो किसी में भी नहीं है। तो अगर आप सीरियसली सपोर्ट करते हैं और आप चाहते हैं ऐसे ही आपकी हर सब्जेक्ट की क्लास हो, तो आपको शेयर जरूर करना पड़ेगा, ठीक है। तो कल मिलता हूं आप लोगों से, 10 बजे का सेशन आपका हुआ करेगा। बाकी अजय सर का सेशन हुआ करेगा ईवीएस का, वो किस टाइम होगा वो मैं कल आप लोगों को बताऊंगा। नया चैनल है दोस्तों, तो अभी हर एक चीज को मैं सोच समझ के करूंगा, क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा। पहली वीडियो भी जो मैंने डाली थी आपने देख ली होगी, मैंने आपको पहले एक पॉइंट ऑफ व्यू बनाया स्कीमा के बारे में और उसको फिर डिटेल से मैंने आज यहाँ पर करवा दिया। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आती रहेंगी, बाइलिंगुअल चीजें करने की कोशिश करूंगा ताकि आप लोगों को, इंग्लिश वालों को और हिंदी वालों को कोई दिक्कत ना हो। और जैसे मैंने हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट की थी कि जब मैं कोई वीडियो डालूं इंग्लिश में तो ये मत लिखना कि क्या ये हिंदी में नहीं होगा। नेक्स्ट वीडियो जो आएगी उस टॉपिक के बारे में हिंदी में आ जाएगी, टेंशन नहीं लेनी है। लेकिन इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स को भी हमें अपनी फैमिली में इनवाइट करना है, क्योंकि इतने साल पढ़ाते हुए मैंने कभी इंग्लिश में नहीं पढ़ाया, तो ये गलती अब मैं नहीं करने वाला हूं। I hope you understand, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, टेक केयर। बाकी जिस भी कंसेप्ट के बारे में आपको क्लास चाहते हैं, जैसे कि मैंने अभी ये स्कीमा के बारे में क्लास ली, कमेंट में लिखो, कोई पढ़े ना पढ़े मैं पढ़ूंगा और वो सारे कंसेप्ट के ऊपर वीडियो बनाऊंगा।
I am with you. हर एक का रिप्लाई नहीं होगा, लेकिन जिसके भी कमेंट के ऊपर हर्ट आ जाए और लाइक दब जाए तो समझ लेना मेरी आंखों के सामने से गुजर गया है वो कमेंट। तो क-, आप जरूर कंसेप्ट लिखे, उस कंसेप्ट को समझा के छोड़ूंगा मैं, ठीक है। तो चलिए, thank you so much. Viplav Singh नाम है मेरा। हमारा back to School का टेलीग्राम ग्रुप भी है, ज्वाइन कर लेना। Back to School के नाम से हमारी एंड्रॉयड एप्लीकेशन है, उसको भी इंस्टॉल कर लेना। बाकी उसके रिगार्डिंग भी हर एक चीज़ के बारे में ध-, धड़ल्ले से वीडियोस आती रहेंगी। तो टेक केयर, मिलता हूँ आप लोगों से। Thank you so much everyone. Share करें, आग की तरह फैला दे इस वीडियो को। और जैसा मैंने बताया सीडीपी के अंदर हर एक टॉपिक को हम कवर करेंगे। सो चिल तरीके से, अच्छे तरीके से बेस बनाते हुए हम आगे चलेंगे। Take care, bye, good night. Pankaj Kumar ji, portfolio के बारे में एक ज़रूर वीडियो बनाऊंगा मैं।